आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आज के सत्र पे। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप लोग सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के सेशन में हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्या पढ़ेंगे जी? आज के सेशन में हम लोग पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? एक तो पत्रकारिता पढ़ेंगे, ठीक, फिर उसके बाद आपका पद्म पुरस्कार पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? पद्म पुरस्कार। फिर राज्य अलंकर, राज्य अलंकरण, अलंकरण, राज्य अलंकरण और फिल्म। ये आपके चार टॉपिक हम एक ही वीडियो में कवर करेंगे। कितने? चार टॉपिक एक ही वीडियो में कवर करेंगे। पत्रकारिता के बारे में देखेंगे, पूरा डिटेल से यहाँ पे बताऊंगा। पद्म पुरस्कार कब कब किनको किनको मिला है और अपडेट में किनको मिला है, पर करंट में ना। राज्य अलंकरण, इनके बारे में भी देखेंगे, कौन से पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, इनको भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ओके, तो हमारे यूट्यूब चैनल में उन जो नए हैं उनको बताऊँ, यहाँ पे छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती, किनका? छत्तीसगढ़ पुलिस भर्ती का यहाँ पे फ्री में आपको क्या है, वीडियो प्रोवाइड होता है, फ्री में आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड होता है। वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या ये मेरा number seven five double six one double nine two six zero पे आप सेंड पीडीएफ करके मिस व्हाट्सअप कीजिए। यहाँ पे पीडीएफ आपको फ्री में डे टू डे आपको मिलते रहेगा। ओके, तो हम लोग ज़्यादा बात ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, mcq क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट mcq question है, स्किप ना कीजिए। दो चार क्वेश्चन देखिए, आपको दो चार क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा कि कंटेंट कैसे हैं। दो चार क्वेश्चन के लिए मुश्किल से एक से दो मिनट लगेगा। एक से दो मिनट आप वीडियो पे बने रहिए, इतने में आपको समझ में आ जाएगा कि कंटेंट कैसे है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आपका क्वेश्चन नंबर पहला है कि किस लोक कलाकार को पद्म विभूषण है, ये क्या है आपका पद्म विभूषण की उपाधि देने की घोषणा हुई है। देखो भारत में ना भारत रत्न के बाद चार, भारत रत्न सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो भारत रत्न है भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है, कौन सा? भारत रत्न। लेकिन इनके साथ में तीन और पुरस्कार हैं जो आपको याद रखने हैं। एक तो हो गया पद्म विभूषण, क्या आपका पद्म विभूषण, दूसरा है पद्म भूषण और सबसे छोटा है आपका पद्मश्री। ठीक, तो भारत रत्न के बाद सबसे बड़ा पुरस्कार है पद्म विभूषण, फिर आपका पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री, तीन प्रकार के पुरस्कार प्राप्त होते हैं। लेकिन पद्म विभूषण हमारे छत्तीसगढ़ में एक ही व्यक्ति को मिला है, वो भी महिला है। पद्म विभूषण सिर्फ सिर्फ तीजन बाई को मिला है। किनको? तीजन बाई को। और वो भी कब मिला है, ये डेट याद रखेंगे, 2019 में इनको पद्म विभूषण मिला है। सिर्फ एक को मिला है ना, अभी तक और किसी को नहीं मिला है। एक बात विभूषण की बात हुई। अब आ गया पद्म भूषण, क्या है आपका पद्म भूषण। छत्तीसगढ़ में पद्म भूषण किनको किनको मिला है? तो छत्तीसगढ़ में पद्म भूषण तीन ले तीन को मिला है। एक तो आप हसीब तनवीर याद रखेंगे, हसीब तनवीर। क्या नाम है आपका? हसीब तनवीर एक। दूसरा याद रखेंगे आपका तीजन बाई। क्या नाम है आपका? तीजन बाई। दूसरा है आपका तीजन बाई। और तीसरा है आपका क्या है? तीसरा है आपका सत्यदेव दुबे। कौन है? सत्यदेव दुबे। ये तीन हस्तियों को क्या पद्म विभूषण मिला है। कौन कौन है आपका? एक बार रिपीट करता हूँ, हसीब तनवीर, तीजन बाई और सत्यदेव दुबे। एक बार रिपीट कीजिए, हसीब तनवीर, तीजन बाई, सत्यदेव दुबे। इन तीनों को क्या मिला है? पद्म भूषण। क्या मिला है? पद्म भूषण। लेकिन पद्म विभूषण बोले तो सिर्फ एक को मिला है, तीजन बाई को 2019 में। पद्म भूषण मिला है तीन लोगों को। तीनों ही नाम याद करना ही करना है आपको। I hope ऐसे नाम याद हो गए होंगे आपको। ठीक, तो अपन पहला क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। इनको आप लोग अगर नोट्स बना रहे हैं ना तो इनको आप नोट डाउन करिए। पद्म भूषण, ठीक, पद्म भूषण कौन कौन है तीन लोग, इसको बाकायदा नोट डाउन करिए। एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं। ये सरल क्वेश्चन है, आपसे बनना ही चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है। क्वेश्चन सेकेंड, छत्तीसगढ़ राज्य से प्रथम पद्म भूषण सम्मान प्राप्तकर्ता निम्नलिखित में से कौन सा है? कौन सा पूछा है पद्म भूषण? तो बताया पहले में कौन बताया था मैं? हसीब तनवीर बताया था, है ना। कौन? हसीब तनवीर, ठीक, पहले बता दिया था। उसके बाद बताया था मैं तीजन बाई सेकंड में, थर्ड में बताया था आपका सत्यदेव दुबे। तीन लोगों को ही सिर्फ मिला है क्या? पद्म भूषण। तो इसका आंसर हो जाएगा हसीब तनवीर। क्या हो जाएगा? हसीब तनवीर इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, अब है पद्मश्री। छत्तीसगढ़ में पद्मश्री सम्मान प्रथम व्यक्ति कौन है? ठीक, पद्म सम्मान प्रथम व्यक्ति, तो डेट याद रखेंगे 1976, ठीक, 1983, 1988। तीन डेट याद रखेंगे, 1976, 1983, 1988। एक बार रिपीट कीजिए, 1976, 1983, 1988। डेट इसलिए याद करा रहा हूँ, डेट का एग्जाम में पूछे गया है इसलिए याद करा रहा हूँ ना। 1976 में आपका याद रखेंगे मुकुटधर पांडे। कौन है? मुकुटधर पांडे। इनको मिला है पद्मश्री। छत्तीसगढ़ के पहले पद्मश्री प्राप्तकर्ता कौन है? मुकुटधर पांडे। सेकंड है आपका हसीब तनवीर, हसीब तनवीर सेकंड मिला है हसीब तनवीर, ठीक। और तीसरा मिला है आपका तीजन बाई। कौन है? तीजन बाई। कौन है आपको? तीजन बाई। ये तीन लोगों को सबसे पहले मिला। सबसे पहले मुकुटधर पांडे, फिर 83 में हसीब तनवीर, 88 में आपका तीजन बाई। इन तीनों को तो मिला ही मिला, इसके आगे और भी मिले हैं, लेकिन तीन आपको अपने एग्जाम के व्यू से देखते हुए बहुत इंपॉर्टेंट, इनको याद रखेंगे। अभी प्रेजेंट में 2024 में, ठीक, करेंट में 2024 में तीन लोगों को पद्मश्री मिला है। ये तीन लोगों को मैं लास्ट में वीडियो में बताऊंगा वो तीन लोग कौन-कौन है, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर ए आपका मुकुटधर पांडे इसका आंसर हो जाएगा। ओके, ठीक, अब देखते हैं क्या है, अपन राज्य अलंकार आ गया। क्या है? राज्य अलंकरण, राज्य अलंकरण। तो राज्य अलंकरण में देखो <clears throat> यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं, एक तो आपका करंट के क्वेश्चन बनेंगे, ठीक, एक पूछेगा कि उनके क्षेत्र कौन-कौन से हैं, जैसे पूछ रहा है यहाँ पे सुंदरलाल शर्मा राज्य सम्मान किस क्षेत्र से संबंधित हैं, ठीक, तो सुंदरलाल शर्मा का क्षेत्र कौन सा है ये बताना है हमको। तो इसके लिए मैं आप लोगों को एक अलग से पेज पे लेके नॉर्मल तरीके से नक्शे से आप लोगों को वहाँ पे बताता हूँ कि कौन कहाँ कहाँ से आपके बिलोंग करते हैं, कहाँ कहाँ से आपको इनके पुरस्कार दिए जाते हैं। मैप वाइज चीज़ें आप याद रखोगे ना, आपको चीज़ें वहीं की वहीं याद कराता हूँ। देखो ये हुआ आपका छत्तीसगढ़ का नक्शा, जैसे भी बना रहे हैं, मान लीजिए छत्तीसगढ़ का नक्शा है, ओके। ये हुआ आपका सरगुजा संभाग, सबसे पहले देखेंगे, फिर आपका बिलासपुर संभाग, दो संभाग पहले देखते हैं। सरगुजा संभाग में ये कोरिया जिला, कोरिया जिला से है कौन, जिले से याद नहीं रखना, सिर्फ क्षेत्र याद रखना, उनका नाम। मैं आपको जिला इसलिए बता रहा हूँ ताकि एक मैप के थ्रू हम किसी चीज़ को याद करते हैं ना, वो चीज़ें हमको जल्दी याद होती, इसलिए। तो कोरिया में देखो श्रम के क्षेत्र में, किस क्षेत्र में आपका श्रम के क्षेत्र में, किस क्षेत्र में जी, श्रम के क्षेत्र में किसको मिला है पुरस्कार आपका रामानुज प्रताप सिंहदेव। कौन है? रामानुज प्रताप सिंहदेव। चीज़ें यहीं के यहीं याद होंगी, मात्र आप ईयरफोन लगा के आप ध्यान से वीडियो को देखें, मैं यहीं के यहीं याद कराऊंगा, लेकिन थोड़ा सा आप भी ध्यान लगा के सुनिए। नोट्स मैं आपको आगे पीडीएफ में दे दूंगा यहाँ पे, ठीक। तो कौन है आपके श्रम के क्षेत्र में, कौन है? रामानुज प्रताप सिंहदेव। कहाँ से? कोरिया से, ठीक। सेकंड याद रखेंगे जसपुर से, कौन? जसपुर से। पर्यावरण के क्षेत्र में जसपुर से आपके कौन याद रखेंगे? पर्यावरण के क्षेत्र में क्या नाम है इनका? गहिरा गुरु। पर्यावरण के क्षेत्र में गहिरा गुरु, दो हुए ना। सरगुजा संभाग से सिर्फ दो याद रखेंगे, एक कोरिया से श्रम के क्षेत्र में रामानुज प्रताप और जसपुर से पर्यावरण के क्षेत्र में गहिरा गुरु, ठीक। अब चलते हैं रायगढ़। रायगढ़ जिला में यहाँ पे याद रखेंगे लोक संगीत, लोक कला अलग होगा और लोक संगीत अलग होगा ना। तो लोक संगीत के क्षेत्र में किनको मिला है आपका? राजा चक्रधर को। किनको मिला है? राजा चक्रधर, ठीक। देखो ये जो पढ़ा रहा हूँ ना मैं राज्य अलंकरण, आपके हर एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन देते हैं, इनको लाइटली मत लीजिए कि सर ऐसे ही पढ़ा रहा है। मैं हुआ में किसी चीज़ को फालतू नहीं पढ़ाता, आप लोगों के लिए एग्जाम में आने के लायक चीज़ को पढ़ाता हूँ और यहीं के यहीं याद कराने की कोशिश करता हूँ, ठीक। तो लोक संगीत के लिए राजा चक्रधर हुए। कौन हुए? राजा चक्रधर। कहाँ से? राय रायगढ़ से। अब बिलासपुर से, बिलासपुर से हमको दो नाम याद रखना है। पहला तो आप याद रखिए मछली पालन के लिए, किसके लिए? मछली पालन के लिए। मछली पालन के लिए नाम याद रखेंगे बिलासाबाई केवटीन। वैसे बिलासपुर में एक उनके नाम से चौक है, बिलासाबाई केवटीन, बिलासाबाई केवटीन एक नाम। दूसरा नाम याद रखेंगे इनका दूसरा, दूसरा क्षेत्र है बिलासपुर से आदिवासी उत्थान के लिए। किन के लिए? आदिवासी उत्थान, आदिवासी उत्थान, ठीक। आदिवासी उत्थान के लिए किन को दिया जाता है जी? आपका भंवर सिंह पोर्ते को। कौन है? भंवर सिंह पोर्ते, भंवर सिंह पोर्ते, ठीक। अब एक बार रिपीट करते हैं, चीज़ें यही याद होगी ना। देखो जस कोरिया में सरगुजा संभाग चले गए, ये सरगुजा संभाग यहाँ पे आपका श्रम के क्षेत्र में रामानुज प्रताप सिंहदेव, जशपुर में चले गए पर्यावरण क्षेत्र में गहिरा गुरु, ठीक। अब बिलासपुर संभाग है, रायगढ़ जिले में आपका लोक संगीत के लिए राजा चक्रधर के लिए, बिलासपुर सिटी में मछली पालन के लिए बिलासाबाई केवटीन और आदिवासी उत्थान के लिए भंवर सिंह पोर्ते, ठीक। ये हो गया आपका बिलासपुर संभाग कंप्लीट, ठीक। अब नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे फिर एक मैप ड्राइंग करते हैं। यहाँ पे टू सेकेंड, ठीक, ये हुआ, कैसे नहीं हो रहा है, हाँ ये हुआ फिर छत्तीसगढ़ का मैप हुआ है ना जी। क्या हुआ छत्तीसगढ़ का, हम देख लिए सरगुजा संभाग, बिलासपुर संभाग। अभी देखते हैं दुर्ग संभाग, ये है आपका दुर्ग संभाग। दुर्ग संभाग से हम तीन लोग, तीन नाम याद रखेंगे, <clears throat> तीन क्षेत्र ना। पहला क्षेत्र देखते हैं, पहला क्षेत्र है आपका बिला, कहाँ से? दुर्ग से आपका सहकारिता के लिए, दुर्ग संभाग में दुर्ग जिले से सहकारिता के लिए। सहकारिता के क्षेत्र में किनको दिया जाता है? ठाकुर प्यारेलाल, प्यारेलाल, ठाकुर प्यारेलाल को। किस क्षेत्र में? सहकारिता के क्षेत्र में, ठीक। दूसरा नाम याद रखेंगे आपका पत्रकारिता, पत्रकारिता, पत्रकारिता में किनको दिया जाता है? चंदूलाल चंद्राकर को। किनको दिया जाएगा? चंदूलाल चंद्राकर। थोड़ा सा अगर बाहर का आवाज आ रहा हो तो उसके लिए भाई सॉरी, क्या है कि थोड़ा हो हल्ला हो रहा है, रात अभी साढ़े बारह बज रहा है पर भी थोड़ा सा हो हल्ला हो रहा है उसके लिए, ठीक। अब उसके बाद लोक कला, देखो लोक संगीत अलग बताया और लोक कला अलग बताया, तो लोक कला के लिए नाम याद रखेंगे कौन है आपका? लोक कला के लिए दाऊ, क्या है? दाऊ मंदरा जी, दाऊ मंदरा जी। एग्जाम में पूछे जाते हैं ना जी, इसलिए मैं बता रहा हूँ, अच्छे से आपको समझा रहा हूँ। दाऊ मंदरा जी कहाँ से हो गए? दुर्ग से तीन लोगों का। सहकारिता के लिए प्यारेलाल ठाकुर, ठीक, पत्रकारिता के लिए सुंदरलाल शर्मा और लोक कला के लिए दाऊ मंदरा जी, ठीक। अब रायपुर संभाग में अपन चलते हैं बलौदा बाजार। कहाँ पे? बलौदा बाजार। बलौदा बाजार में भी तीन नाम याद रखेंगे। पहला है आपका आदिवासी व पिछड़ा उत्थान। क्या है आपका? आदिवासी प्लस पिछड़ा उत्थान के लिए, आदिवासी और पिछड़ा उत्थान के लिए दिया जाता है। किनको दिया जाता है? शहीद वीर नारायण सिंह को। शहीद वीर नारायण सिंह, शहीद वीर नारायण सिंह को दिया जाता है। किसके लिए? आदिवासी उत्थान के लिए। एक दूसरा आपका महिला उत्थान याद रखेंगे। क्या है आपका महिला उत्थान? कहाँ पे है? बलौदा बाजार में ही याद रखेंगे ना। महिला महिला उत्थान के लिए मिनी माता। कौन है आपका? मिनी माता। कौन है? मिनी माता। एक याद रखेंगे दलित उत्थान के लिए। किन के लिए? दलित, दलित उत्थान के लिए। दलित उत्थान के लिए नाम याद रखेंगे आपका। दलित उत्थान के लिए नाम है गुरु घासीदास, गुरु घासीदास, गुरु घासीदास। ठीक, कहाँ से? आपके बलौदा बाजार से। ठीक, यहाँ पे आप गरियाबंद जिला याद रखो। क्या है आपका? गरियाबंद जिला। गरियाबंद जिला में साहित्य के क्षेत्र में, किस क्षेत्र में? साहित्य। गरियाबंद जिला में साहित्य के क्षेत्र में किनको दिया जाता है? सुंदरलाल शर्मा। कौन है आपके? सुंदरलाल शर्मा, साहित्य के क्षेत्र में। एक बार रिपीट कर रहा हूँ, आपको यहीं की यहीं याद होंगे ना। दुर्ग संभाग, दुर्ग संभाग में तीन, ठीक, दुर्ग संभाग में तीन, दुर्ग संभाग में आपका सहकारिता प्यारेलाल ठाकुर, पत्रकारिता में चंदूलाल चंद्राकर और लोक कला के लिए दाऊ मंदराजी, तीन हो गए। बलौदा बाजार में महिला व पिछड़ा उत्थान के लिए वीर नारायण सिंह, सॉरी आदिवासी और पिछड़ा उत्थान के लिए वीर नारायण सिंह, महिला उत्थान के लिए मिनी माता और दलित उत्थान के लिए गुरु घासीदास, बलौदा बाजार। गरियाबंद जिला से सिर्फ एक याद रखेंगे, सहकारिता के लिए सुंदरलाल शर्मा। कौन है? सुंदरलाल शर्मा। ठीक, अब नेक्स्ट बताते हैं आपका रायपुर संभाग में ही आपका रायपुर सिटी देखेंगे। ठीक, अभी तक क्या क्या देखे, ये हुआ सरगुजा संभाग, बिलासपुर संभाग, यहाँ पे दुर्गा संभाग। अब अपन रायपुर संभाग देखते हैं। कौन सा? रायपुर संभाग में, रायपुर संभाग के रायपुर जिला, रायपुर संभाग के रायपुर जिला में यहाँ पे तीन नाम याद रखेंगे। पहला आपका प्रशासन, किसके लिए? प्रशासन या फिर सामाजिक आर्थिक, सामाजिक ये माँ ये है ना, ये माँ सामाजिक आर्थिक और शैक्षणिक के लिए किनको दिया जाता है आपका, किनको दिया जाता है? रविशंकर शुक्ल, पंडित रवि शंकर शुक्ल ना, पंडित रविशंकर शुक्ल। वैसे पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी कहाँ है आपका? रायपुर में है ना। कहाँ है? रायपुर में। किसके लिए? प्रशासन के लिए और सामाजिक के लिए। ठीक, एक नाम उर्दू के लिए याद रखेंगे, क्या है? उर्दू।
उर्दू के लिए, उर्दू के लिए आपका है हाजी, हाजी हसन अली, हाजी हसन अली उर्दू के लिए, ठीक। फिर उसके बाद है आपका रायपुर में लास्ट है आपका अंग्रेजी पत्रकारिता के लिए, अंग्रेजी पत्रकारिता के लिए देखो वहाँ पे चंदूलाल चंद्राकर बताया था हिंदी पत्रकारिता है, अंग्रेजी पत्रकारिता के लिए आपका मधुकर खेर, क्या है आपका मधुकर खेर, ठीक। अब महासमुंद में देखते हैं, एक है आपका महासमुंद। महासमुंद में आपका दो लोग, दो न याद रखें, एक तो कृषि के क्षेत्र में, ठीक, कृषि के क्षेत्र में आपका खूबचंद बघेल, क्या है आपका कृषि के क्षेत्र में खूबचंद बघेल, ऐसे याद रख सकते हैं। कृषि, किसानी करना है खूब करना है, किसानी करना है खूब करना है, है ना, किसानी करना है खूब करना है कृषि के क्षेत्र में। और अहिंसा और गौ हत्या के क्षेत्र में, अहिंसा प्लस गौ हत्या के क्षेत्र में, गौ हत्या के क्षेत्र में किनको दिया जाता है आपका यति यतन लाल, यति यतन लाल, यति यतन लाल। ये हो गए आपके रायपुर संभाग। अब सिर्फ बचा आपका बस्तर। एक बार मैं इसको रिपीट करता हूँ। रायपुर संभाग में, रायपुर संभाग के रायपुर जिले में तीन है, प्रशासन और सामाजिक के लिए पंडित रविशंकर शुक्ल, उर्दू के लिए हाजी हसन अली, अंग्रेजी पत्रकारिता के लिए मधुकर खेर, ठीक। महासमुंद में कृषि के क्षेत्र में देखो खूबचंद बघेल, खूब कृषि करना है, और अहिंसा गौ रक्षा के लिए यति यतन लाल, कौन है यति यतन लाल। अब लास्ट देखते हैं आपका बस्तर संभाग, क्या है जी आपका बस्तर संभाग। अभी तक हम लोग क्या पढ़े, सरगुजा संभाग देखिए, बिलासपुर संभाग, यहाँ पे रायपुर संभाग, दुर्ग संभाग, ये रायपुर संभाग, लास्ट है आपका बस्तर संभाग, ठीक। बस्तर संभाग में आपको तीन यहाँ पे याद रखने हैं, कौन तीन, तीन में पहला है आपका खेल के लिए, किसके लिए, खेल रत्न, खेल के लिए आपका याद रखेंगे गुंडाधुर, क्या है आपका खेल के लिए है गुंडाधुर। ये अगर आप याद कर लोगे ना सारे mcq क्वेश्चन आपको मुंह जवानी बनेंगे, ठीक। खेल के लिए आपका गुंडाधुर, ठीक। तीरंदाजी बहुत बार पूछा गया है जी ये तीरंदाजी, तीरंदाजी के लिए क्या है आपका, तीरंदाजी के लिए प्रवीण चंद भजदेव, प्रवीण चंद भजदेव, तीरंदाजी के लिए आपका प्रवीण चंद भजदेव है, ठीक। और आपका लास्ट है आपका अपहरण, ठीक, अपहरण के लिए आपका या पुलिस प्रशासन के लिए याद रखेंगे क्या नाम है, लखनलाल, लखनलाल मिश्र। कौन है? लखनलाल मिश्र। ठीक, एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ इसको, फिर आगे हम लोग mcq सॉल्व करेंगे। बस्तर में जिले में खेल के लिए गुंडाधुर, तीरंदाजी के लिए प्रवीण चंद भसदेव, अपराध के लिए आपका लखनलाल मिश्र। ठीक, और इसका मैं pdf यहाँ पे देखो, मैं अपना नोट्स यहाँ पे डाल दिया हूँ, इसको आप लोग अच्छे से अपने कॉपी में नोट करके अच्छे से इसको पढ़ लेंगे। हो सके कोशिश करना आप लोग मैप वाइज, नक्शा वाइज इस चीज़ों को याद करें। ओके जी, ठीक, तो अपन देखते हैं यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन, अगर वो आप अच्छे से पढ़े होंगे ना तो ये जो क्वेश्चन mcq करेंगे वो आपको पूरे के पूरे एक एक क्वेश्चन आपसे बनेंगे, लेकिन आप लोग जो भी बताए हैं उसको ध्यान से पढ़े होंगे तब। वैसे मैं अपने से बहुत कोशिश किया आप लोगों को अच्छे से समझाऊं, आप, आप लोगों के ऊपर है आप लोग कैसे समझे हैं। ठीक, तो आपका सुंदरलाल शर्मा राज्य सम्मान किस क्षेत्र से संबंधित है? चलो जी, इसका आंसर कमेंट कीजिए। सर आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, आप लोग इसका कमेंट कीजिए कि इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा कि डी होगा। इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा साहित्य के क्षेत्र में। पंडित सुंदरलाल को साहित्य के क्षेत्र में बताया गया, बताया हूँ मैं ना, साहित्य के क्षेत्र में। शहीद वीर नारायण सिंह को किस क्षेत्र में दिया जाता है जी? शहीद वीर नारायण सिंह को किस क्षेत्र में दिया जाता है? वीर नारायण सिंह को किस क्षेत्र में दिया जाता है? आदिवासी और पिछड़ा उत्थान के लिए, अहिंसा और गौरक्षा के लिए यति यतन लाल बताया हूँ मैं। सहकारिता के लिए क्या बताया हूँ जी बताओ? सहकारिता के लिए दुर्ग में दिया जाता है, कहाँ पे आपका दुर्ग जिले में सहकारिता के लिए बताओ क्या है सहकारिता के लिए? कमेंट, कमेंट तो कर सकते हो जी। सहकारिता किन के लिए जाता है? ठाकुर प्यारेलाल के लिए। साहित्य अभी देखे हैं हम लोग, सुंदरलाल शर्मा। ठीक, खूबचंद बघेल, खूब क्या करना है? कृषि करना है। खूब क्या करना है? कृषि करना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ओके, खूब करना है, कृषि करना है। फिर नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ शासन द्वारा खेल के लिए प्रतिवर्ष किस दिया जाता है? खेल के लिए गुंडाधुर सम्मान दिया जाता है, मैं अभी बताया हूँ, है ना। देखो मैं बोला ना, अगर आप वो समझे होगे तो सब बनेगा। अहिंसा और गौरक्षा के लिए क्या दिया जाता है? यति यतन लाल, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चक्रधर सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? चक्रधर सम्मान संगीत और कला के क्षेत्र में, ठीक, संगीत और कला के क्षेत्र में। यहाँ पे लोक कला अगर रहता तो लोक कला में क्या होता? लोक कला में दाऊ मंदरा जी होता, ठीक है जी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका छत्तीसगढ़ शासन द्वारा दाऊ मंदरा जी सम्मान। देखो दाऊ मंदरा जी सम्मान लोक कला और शिल्प के लिए दिया जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पत्रकारिता के क्षेत्र इस राज्य द्वारा निम्न में से किस सम्मान की स्थापना की गई है? पत्रकारिता आपको बताया मधु चंदूलाल चंद्राकर सम्मान, ये हिंदी पत्रकारिता के अंग्रेजी के लिए बताया हूँ क्या? मधुकर खेर।
ठीक, बारहवां क्वेश्चन है आपका जी, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा ठाकुर प्यारेलाल सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? ठाकुर प्यारेलाल अहिंसा के क्षेत्र में दिया जाता है। सामाजिक समरसता किसके, कौन है इसके, कौन है आपका? पंडित रविशंकर शुक्ला। अहिंसा के लिए बताया हूँ, कृषि के लिए सबको मैं बताते चला हूँ। ठीक, राज्य उत्सव में दिए जाने वाला प्रवीण चंद्र भसदेव किस लिए दिया जाता है? तीरंदाजी के लिए दिया जाता है। किस लिए? तीरंदाजी के लिए दिया जाता है। छत्तीसगढ़ भाषा में निर्मित पहली फिल्म। अब इससे पहले जाने से पहले मैं आप लोगों को दो मिनट बताता हूँ। यहाँ पे जो हम लोग राज्य अलंकार देखें तो पहली बात तो क्षेत्र पूछेंगे, है ना। अब जो क्षेत्र है कौन से क्षेत्र से संबंधित एक इसमें से क्वेश्चन आता है। दूसरा जो करेंट में, जैसा अभी 2023 में दिया गया था, किसमें? 2023 में करेंट में, उसको पूछते हैं। ठीक, करेंट में उसको पूछते हैं। अगर इस करेंट का जो चाहिए आपको किस क्षेत्र में किनको किनको पुरस्कार मिला है, तो आप लोग इस वीडियो को कल एक ही दिन में आपका अगर 100 लाइक होता है और 50 क्या होते हैं कमेंट होते हैं, भाई इतने स्टूडेंट तो हैं, इससे ज़्यादा 100 से ज़्यादा स्टूडेंट तो मेरे व्हाट्सअप नंबर में हैं, तो इतने तो आप लोग कर सकते हैं ना एक दिन में 100 कमेंट, सॉरी 100 लाइक और ज़्यादा नहीं सर के लिए 50 कमेंट, इतने करोगे मैं इसका करेंट का वीडियो मैं आप लोगों के लिए पर, परसों कल का परसों का परसों मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा। ठीक, इतना करोगे तब, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ तो मैं भी सोचता हूँ कि मेरे स्टूडेंट थोड़ा सा अपने टीचर के लिए भी मेहनत करें। ठीक, अब चौदह क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ भाषा में निर्मित पहली फिल्म थी। बाहर का आवाज़ थोड़ा आ रहा होगा तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी जी, क्या है जगह वैसी है यार। ठीक, छत्तीसगढ़ फिल्म से निर्मित पहली भाषा, छत्तीसगढ़ी भाषा में निर्मित पहली फिल्म कौन सा है? कही देबे संदेश। ठीक है, कौन सा कही देबे संदेश 1965 में रिलीज हुआ। ठीक है, इसके निर्माता और लेखक याद रखेंगे मनु नायक। कौन है? मनु नायक। निर्माता और लेखक कौन है आपके? मनु नायक। छत्तीसगढ़ मित्र पत्रिका का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया? जो छत्तीसगढ़ मित्र जो पत्रिका है इसका प्रकाशन किसने किया, क्वेश्चन ये पूछ रहा है। इसका आंसर हो जाएगा क्या? मैं इसका आंसर जाने से पहले आपको बताता हूँ। जो छत्तीसगढ़ मित्र कब प्रकाशित हुआ ये डेट पूछता है, 1900 में हुआ। कब? 1900 में हुआ। कहाँ से हुआ ये भी पूछता है आपका, बिलासपुर पेंड्रा रोड। कहाँ से हुआ? बिलासपुर पेंड्रा रोड। इसके मुख्य संपादक हैं आपके माधवराव सप्रे और इनके सहयोगी हैं राम राव चिचोलकर। राम राव, इसको नोट कर लेंगे, नोट्स बना रहे होंगे तो राम राव चिचोलकर। कौन है? राम राव चिचोलकर। यह जो है छत्तीसगढ़ की प्रथम मासिक पत्रिका, ये भी याद रखेंगे। कौन सी पत्रिका है ये? मासिक पत्रिका, छत्तीसगढ़ की प्रथम मासिक पत्रिका है। कौन सा? छत्तीसगढ़ मित्र प्रथम मासिक पत्रिका है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ की प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा है? दैनिक समाचार, दैनिक समाचार पत्र जानने से पहले ये बता दूं, पहला दैनिक समाचार पत्र कौन सा है? इससे पहले इसकी स्थापना 1936 में हुई थी दैनिक समाचार पत्र की। इसके कौन है आपके राइटर है? अंबिका चरण शुक्ल। कौन है? अंबिका चरण शुक्ल। अंबिका चरण शुक्ल याद रखेंगे, अंबिका चरण शुक्ल। ठीक, प्रारंभ में यह क्या था? साप्ताहिक समाचार पत्र था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यावन से, ये याद रखेंगे, उन्नीस सौ इक्यावन से यह दैनिक समाचार पत्र बना। कौन सा दैनिक समाचार पत्र बना? कौन? महाकौशल। हजारों बार पूछा गया है ना क्वेश्चन ये, आप लोग लाइटली ना लीजिए, अच्छे से इसको पढ़िए। ठीक, छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग की मासिक पत्रिका, जो छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग की मासिक पत्रिका है जनमानस। क्या है आपका मासिक पत्रिका है? जनमानस। इस तरह से हम लोग क्या पढ़ लिए? पद्म पुरस्कार पढ़ लिए, पद राज्य अलंकार और पत्रकारिता फिल्म, सारी चीज़ों को हम लोग अच्छे से देखे हैं। I hope मेरा ये प्रयास आप सबको अच्छा लगा हो। तो प्लीज़ जो सब्सक्राइब किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करने वाले मेरे दोस्त, मेरे भाई, इसको अपने दो चार दोस्तों को भेज दीजिए, उनका भी हेल्प हो जाएगा। ठीक है, उनको मदद मिल जाएगी। ठीक, तो मेरा प्रयास आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सर के लिए थोड़ा सा कमेंट कर दीजिए, ज़्यादा नहीं तो आप सिर्फ अगर जय हिंद भी लिखते हैं ना, बहुत बहुत अच्छा लगता है। जय हिंद का जब मैं रिप्लाई देता हूँ तिरंगे लगा के मेरे को अच्छा लगता है। तो आप लोग प्लीज़ ऐसे मैं सबका कमेंट करता हूँ, सबका रिप्लाई देता हूँ, आप लोग कमेंट कीजिए, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। ओके जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद साथियों।